जै स्री कृष्णा आज सनिवार के दिन आये सुनते हैं सनी देव और हनुमान जी की यह कथा सनी देव के बारे में कहा जाता है कि एह हनुमान भक्तों को परिसान नहीं करते हैं यही कारण है कि सनी की द्रिष्टी से बजने के लिए हनुमान जी की पूजा करने की सलाह दी जाती है लेकिन कभी आपने विचार किया है कि आखिर क्यों सनी देव हनुमान भक्तों को परिसान करने की हिम्मत नहीं जुटा पाते हैं इत पौरारिक कथा के अंसार सनी देव ने हनुमान जी को बचन दिया हो कि वे उनके भक्तों को कभी परिसान नहीं करेंगे आई ये जानते हैं इस कथा के बारे में एक बार सनी देव को अपनी सक्ती पर अपार घमंड हो गया है सनी देव को लगने लगा कि उनसे सक्ति साली कोई भी नहीं है उनकी द्रिष्टी मात्र से ही ब्यक्ती के जीवन में उथर पुथर सुरू हो जाती है सनी देव इसी मद में चूर होकर ऐसी अस्थान पर पहुँचे जहां पर हन्मान जी अपने प्रभू स्री राम की साधना में लेन थे भगवान स्री राम की भक्ती में डुबे हन्मान जी को देखा सनी देव ने उस पर अपनी वक्रदिष्टी डाली लेकिन कोई प्रभाव नहीं हुआ इससे क्रोधी थोकर सनी देव ने हन्मान जी को ललकार दे हुए कहा कि हन्मान जी ने सनी देव पर कोई ध्यान नहीं दिया इससे क्रोधी थोकर सनी देव ने हन्मान जी को ललकार दे हुए कहा कि हे बानत देख कौन सामने आया है हन्मान जी ने सनी देव पर कोई ध्यान नहीं दिया और अपनी भक्ती में लीन रहे सनी देव ने सभी प्रियास कर लिये लेकि हन्मान जी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा तो सनी देव का क्रोध सात्मी आस्वान पर पहुच गया तनाव और गुशे में आकर सनी देव ने एक बार फिर प्रियास किया और कहा हेवानर आखे खोड़ मैं सनी देव तुम्हारी शुक्षानती को नश्ट करने आया हूँ इस संसार में ऐसा कोई नहीं जो मेरा सामना कर सके सनी देव को ये विश्वास्था कि ऐसा करने से हन्मान जी भैफी धो जाएंगे और छमा मांगेंगे लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ बहुत प्रियास करने पर हन्मान जी ने बहुत ही सहजभाव सी पूछा कि महाराज आप कौन है इस बात को सुनकर सनी देव को और क्रोधा गया सनी देव हन्मान जी से बोले अभी इसी समय में मैं तुम्हारी रासी में प्रवेश करने जा रहा हूं तब समझ में आएगा कि मैं कौन हूं इस बार भी हन्मान जी ने सनी देव से कहा कि आप कहीं और जाएं और उन्हें अपने प्रभू का असमरड करने दे बिग्न न डाले सनी देव को हन्मान जी की एबात कतई पसंद नहीं और ध्यान लगाने जा रहे हन्मान जी की भुजा पकल ली और अपनी तरब खीचने लगे हन्मान जी को लगा जैसे उनकी भुजा को किसी ने दहकते अंगारों पर रख दिया हो उन्होंने तुरन एक जटके से अपनी भुजा सनी देव की पकर से छुडाया इसके बाद सनी देव बिक्राल रूप धारड कर उनकी दूसरी बाह को पकरने की कोशिस की तो हन्मान जी को हलका सा क्रोधा गया और उन्होंने अपनी पूछ में सनी देव को लपेट लिया सनी देव का अहंकार और क्रोध तब भी कम नहीं हुआ सनी देव ने हन्मान जी से बोला तुम तो क्या तुम्हारे प्रिय स्री राम भी मेरा कुछ नहीं भिगार सकते इस पर हन्मान जी को अतियंत प्रोधा गया और पूछ में लपेट कर सनी देव को पहाडों पर ब्रिच्छों पर खूब उठा उठा कर पटका और रगणा इससे सनी देव की हालत खराब हो गई सनी देव ने मदद मांगी और रच्छा करने के लिए कहा लेकिन कोई भी देवता मदद के लिए आगे नहीं आया अंत में सनी देव को अपनी गलती का अहसास हुआ और बोले दया करें बानराण मुझे अपनी उदंदता का फल मिल गया मुझे छमा करें भविश्य में आपकी छाया से भी दूर रहूंगा तब हनमान जी बोले मेरी छाया ही नहीं मेरे भगतों की छाया से भी दूर रहने का बचन देना होगा सनी देव ने हनमान जी को ऐसा ही बचन दिया इसलिए सनी देव हनमान भगतों को परिशान नहीं करते अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें, हमारे चैनल भक्ती गाथा को सब्सक्राइब करके, बेल लोटिफिकेशन आल पर सेट करने, ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके. धन्यवाद.